हेलो स्टूडेंट्स, नवोदय में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में मैं आपको जवाहर नवोदय विद्यालय क्लास नाइन के लिए Arihant Book से Exponents, Power and Surds का सॉल्यूशन बताने जा रहा हूं। तो आप शुरू से लेकर अंत तक इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा और जहां कहीं भी डाउट हो आपको, आप नीचे कमेंट ज़रूर कर दीजिएगा। एंड अगर आपको लाइव ऑनलाइन क्लासेस चाहिए तो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में व्हाट्सएप ग्रुप का एक लिंक डाल दिया है एंड अपने TeachMint का भी लिंक डाल दिया है जहाँ पे मैं Online Live Classes लेता हूँ एंड वो भी फ्री ऑफ कॉस्ट। तो अगर आपको क्लासेस चाहिए तो वो दोनों में से कोई एक ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। चलिए मैं सॉल्यूशन स्टार्ट करता हूँ। एंड सबसे पहला क्वेश्चन है आपका Exponents, Power and Surds का, वो है the value of five का पावर जीरो प्लस टू का पावर वन अपॉन थ्री का स्क्वायर प्लस एट का पावर जीरो। एंड इसे मैं सॉल्व कर रहा हूँ। तो जब भी कोई हमारा आ, ये दिया हुआ हो, जब भी कोई नॉन जीरो नंबर का पावर अगर जीरो हो तो उसका वैल्यू वन होता है। एंड टू का पावर वन का वैल्यू टू हो जाएगा, थ्री का पावर टू का वैल्यू नाइन हो जाएगा एंड एट का पावर जीरो का वैल्यू फिर से वन हो जाएगा। एंड इसे हम यहाँ पे सॉल्व कर लेंगे। ओके, तो ये फाइव का पावर जीरो का वैल्यू कितना आएगा वन, एंड टू का पावर वन का वैल्यू आएगा टू, थ्री का स्क्वायर का वैल्यू आएगा नाइन एंड एट का पावर जीरो का वैल्यू आएगा वन एंड ये हो जाएगा आपको थ्री अपॉन टेन। तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा। सेकंड क्वेश्चन है वो है the multiplicative inverse of ten to the power minus hundred. तो मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होता है, जैसे मान लीजिए कि आपको कोई एक नंबर दिया है दो, तो दो का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा। तो दो का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स मतलब क्या है कि दो में मैं किस नंबर से मल्टीप्लाई करूँ कि मुझे वन मिल जाए। तो दो में मैं अगर वन बाई टू से मल्टीप्लाई करूँगा तो मुझे वन मिल जाएगा। इसी तरह ten to the power minus hundred का मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स क्या होगा, तो मैं मान लेता हूँ कि वाई होगा एंड वाई से मल्टीप्लाई करने के बाद मुझे आंसर मिलना चाहिए वन। तो वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा, हम इसे जब राइट साइड ले जाएंगे तो वन का power one upon ten to the power minus hundred हो जाएगा। ओके, तो वाई का वैल्यू कितना हो जाएगा ten to the power hundred. Okay, and ये आपका मल्टीप्लिकेटिव इनवर्स हो जाएगा ten to the power minus hundred का। ओके, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी आपका आंसर हो जाएगा। थर्ड क्वेश्चन वो है the value of five upon one twenty one का power minus one by two. तो सबसे पहले आ, मैं क्या करूँगा ना, वन ट्वेंटी वन का पावर माइनस वन बाई टू को सॉल्व कर लेता हूँ। तो इसका वैल्यू हो जाएगा वन वन ट्वेंटी वन का पावर वन बाई टू। जब भी आपको किसी भी नंबर का पावर अगर नेगेटिव में दिया गया हो तो आप इसे इस तरह लिख लीजिएगा वन अपॉन एंड जो वैल्यू है वही रहेगा, बस यहाँ पे साइन जो है साइन नेगेटिव से पॉजिटिव हो जाएगा। ओके, तो फाइव अपॉन वन ट्वेंटी वन का पावर माइनस वन बाई टू को आप ऐसे लिख सकते हैं five into one upon one twenty one का power one by two. Okay, एंड इसे आप सॉल्व करके यहाँ पे 121 ऊपर चला जाएगा, 121 का power one by two and आप इसे लिख सकते हैं 121 को आप 11 का स्क्वायर लिख सकते हैं एंड इसका पावर हो जाएगा वन बाई टू, इससे ये कट जाएगा एंड ये आपका आंसर हो जाएगा five into eleven and answer आ जाएगा आपका फिफ्टी फाइव। तो आंसर हो जाएगा आपका option number D. Fourth question है वो है the value of three into nine to the power minus three by two into nine to the power one by two and इसका वैल्यू हमें पता करना है। तो मैंने अभी आपको बताया था कि कोई भी नंबर दिया हो एंड उसका पावर अगर आपको नेगेटिव में दिया गया हो तो आपको क्या करना है, वन अपॉन सेम चीज़ लिख देना है, बस जो वैल्यू यहाँ पे नेगेटिव है साइन उसको आपको पॉजिटिव कर देना। ओके, तो मैंने इसे ऐसे कर दिया। तो इसे आप ऐसे लिख सकते हैं three into one upon nine का power two by three by two and nine का पावर वन बाई टू। अब आप इसे सॉल्व कर लीजिए, थ्री इंटू वन का एंड नाइन को आप थ्री का स्क्वायर लिख सकते हैं, थ्री का स्क्वायर एंड इसका पावर हो जाएगा थ्री बाई टू एंड उसी तरह फिर यहाँ पे आप थ्री का स्क्वायर का power one by two and यहाँ से ये टू से टू कट जाएगा, यहाँ पर भी टू से टू कट जाएगा एंड बचेगा क्या three into one upon three का क्यू इंटू थ्री। ओके, ये हो जाएगा थ्री थ्री जा नाइन हो जाएगा एंड थ्री का जब क्यू कीजिएगा आप तो ये आ जाएगा ट्वेंटी सेवन एंड नाइन से ये थ्री टाइम्स में कट जाएगा एंड ये वन टाइम्स में, तो आपका आंसर हो जाएगा वन बाई थ्री। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए आंसर हो जाएगा आपका। फिफ्थ क्वेश्चन है वो है the simplified form of minus four का पावर फाइव एंड डिवीजन है माइनस फोर का पावर एट। तो आपको डिवीजन का एक फॉर्मूला याद होना चाहिए, अगर ए का पावर एम भागा ए का पावर एन है तो इसका वैल्यू हो जाता है ए का power m minus n. Okay, तो ये फॉर्मूला आप याद रखिएगा, ये आपको काम आएगा एंड इससे आपके सॉल्यूशन आ जाएगा। एंड यही फॉर्मूला मैं यहाँ पे यूज़ करूँगा, देखो minus four and five minus eight. Okay, minus four का पावर माइनस थ्री एंड मैंने बताया था कि जब भी आपको पावर नेगेटिव में दिया गया हो तो आप इसे वन अपॉन करके इससे पॉजिटिव पावर कर सकते हो एंड ये आपका आंसर हो जाएगा। ओके, तो ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है the value of one upon two to the power three का होल स्क्वायर। तो इसे सॉल्व करेंगे हम कैसे, ये हो जाएगा वन का स्क्वायर एंड इसे two to the power three का स्क्वायर। ओके, वन का स्क्वायर वन ही होगा एंड यहाँ पे जिस आ, जितना भी आ, पावर या एक्सपोनेंट होता है वो मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो थ्री इंटू टू और ये आएगा आपका वन अपॉन टू का पावर सिक्स एंड टू का पावर सिक्स का वैल्यू होता है सिक्सटी फोर, टू का power six equal to sixty four, तो आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी।
सेवेंथ नंबर क्वेश्चन है इवेल्युएट माइनस थ्री का power four into five upon three का पावर फोर। तो माइनस थ्री का power four into five upon three का पावर फोर। एंड आपको एक और फार्मूला होता है वो ध्यान में रहना चाहिए। अगर मान लीजिए m दिया है यहाँ पे a by b upon a upon b का पावर m, तो a का पावर m अपॉन बी का पावर m होता है। एंड ये फार्मूला हम यहाँ पे यूज़ कर लेंगे। एंड एक चीज़ और आपको ध्यान देने वाला है कि जब भी साइन यहाँ पे नेगेटिव हो एंड इसका पावर अगर इवन नंबर हो तो ये पॉजिटिव हो जाता है, तो ये थ्री का पावर फोर हो जाएगा। ओके, एंड इसे इस फॉर्मूले से हम ब्रेक कर लेंगे, फाइव का पावर फोर एंड ये हो जाएगा थ्री का पावर फोर, थ्री का पावर फोर से थ्री का पावर फोर कट जाएगा और आंसर बचेगा आपका फाइव का पावर फोर। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। आठवां क्वेश्चन हो गया इवेल्युएट एंड एक एक्सप्रेशन दिया है वन अपॉन थ्री का power minus one minus one upon four का पावर माइनस वन एंड इसका होल का पावर माइनस वन। तो सबसे पहले हम आप इसे सॉल्व कर लीजिए, फिर इसे एंड इसके बाद बाहर वाले को। तो वन अपॉन थ्री का पावर माइनस वन, मैंने बोला था कि जो भी टर्म यहाँ पे दिया गया हो एंड अगर उसका पावर नेगेटिव हो तो क्या करना है आपको, जस्ट उसको ये कर देना है आपको, वन अपॉन जो टर्म दिया गया है जो वैल्यू वो कर देना है। एंड इस तरह से आपको इसका वैल्यू आ जाएगा थ्री, ये थ्री ऊपर चला जाएगा। एंड उसी तरह वन का power four and minus one, तो वन अपॉन वन का पावर फोर कीजिएगा तो इसका वैल्यू आ जाएगा फोर। तो हम इसके बदले में हम यहाँ पे क्या डाल देंगे, थ्री डाल देंगे एंड इसके बदले हम फोर डाल देंगे यहाँ एंड उसके बाद माइनस वन। तो इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, माइनस वन होगा एंड इसका पावर भी माइनस वन। एंड इस पावर को पॉजिटिव में करने के लिए क्या करते हैं, वन अपॉन जो वैल्यू है हमारा उसे डाल देंगे हम यहाँ पे। ओके, एंड ये आपका हो जाएगा वन अपॉन माइनस वन, ये वैल्यू हो जाएगा आपका माइनस वन। तो आंसर हो जाएगा option number A. Ninth number question है इफ फाइव का power a equal to three one two five then the value of five का पावर ए माइनस थ्री। तो फाइव का पावर ए माइनस थ्री आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, फाइव का पावर ए इंटू फाइव का power minus three. Okay, and five का पावर ए एंड मैंने बताया था कि जब भी किसी का पावर नेगेटिव हो एंड आपको पावर पॉजिटिव करना है तो वन अपॉन जो ये टर्म होगा वो कर देना है, बस यहाँ जो नेगेटिव साइन है उसको पॉजिटिव कर देना है। ओके, तो यहाँ पे मैं क्या करूँगा, वन का पावर वन अपॉन फाइव का power three. Okay, and five का पावर ए का वैल्यू कितना दिया गया है, three one two five, three one two five. Okay, and five का पावर थ्री का वैल्यू कितना आ जाएगा, वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। आ, मैं करेक्ट कर दे रहा इसे।
वन ट्वेंटी फाइव हो जाएगा। ओके, एंड वन ट्वेंटी फाइव से ये ट्वेंटी फाइव टाइम्स में कट जाएगा, तो आंसर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव। आंसर हो जाएगा आपका option number B. Tenth number question है वो है the standard form of zero point zero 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 seven eight is. तो आप जब अपना अरिहंत का बुक निकालेंगे तो आपको जो ऑप्शंस दिए गए हैं वो ऑप्शंस मैच नहीं कर रहे हैं, तो यहाँ पे उस थोड़ी सी किताब में मिस्टेक्स है, उसे मैंने करेक्ट कर दिया है। ओके, एंड स्टैंडर्ड फॉर्म क्या होता है कि आपको इस तरह का एक फॉर्म लिखना है, ए पॉइंट एंड कोई नंबर, एंड ये जो ए होता है ना ये एक से लेकर नौ तक कोई वैल्यू होगा, एंड ये आपका स्टैंडर्ड फॉर्म होता है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे ना, किसे सेवन तक हम का वैल्यू लेंगे एंड सेवन पॉइंट वन लिखेंगे। ओके, एंड बाकी जो टेन का पावर होगा उस फॉर्म में लिखेंगे। तो देखिए यहाँ पे सेवन पॉइंट एट है, तो यहाँ पे देख लीजिए ये है ना एक से लेकर सात तक का वैल्यू है, आप जीरो दशमलव सेवन एट करके नहीं लिख सकते, गलत हो जाएगा आपका। ओके, तो आपको सेवन तक का वैल्यू आपको लेना पड़ेगा। ओके, तो यहाँ तक देख लीजिए कितने दस, ये दशमलव के बाद कितने अंक है, एक दो तीन चार पाँच छः, तो सेवन पॉइंट एट एंड चूंकि वैल्यू हम क्या कर रहे हैं ना दशमलव के बाद का उठा रहे हैं, तो ये हमारा नेगेटिव में हो जाएगा ten to the power minus six. तो आपका आंसर हो जाएगा ये seven point eight into ten to the power minus six आपका स्टैंडर्ड फॉर्म हो जाएगा इस नंबर का। ये आपके बुक में नहीं मिलेगा, अरिहंत में थोड़े से मिस्टेक्स कर रखे हैं उसने, एंड तो ये आपका आंसर हो जाएगा स्टैंडर्ड फॉर्म में। ओके, तो ये आप ध्यान रखिएगा। एलेवेंथ नंबर क्वेश्चन है इफ़ थ्री का power x equal to one upon nine the value of x is. तो वन अपॉन नाइन को आप क्या लिख सकते हैं, वन का पावर वन अपॉन थ्री का स्क्वायर, एंड इसे आप इस तरह भी लिख सकते हैं थ्री का पावर माइनस टू। मैंने बताया था आपको कि कोई भी नंबर दिया गया हो ए का पावर माइनस एम एंड आप आ, इस पावर को पॉजिटिव मिलाना चाहते हैं तो वन अपॉन ए का पावर एम कर दें, तो वही चीज़ है। आ, मैंने इसे जो पॉजिटिव में था उसे मैंने नेगेटिव मिला दिया है, थ्री का पावर माइनस स्क्वायर, एंड बोला गया है थ्री का पावर एक्स इक्वल टू थ्री का power minus two, one point nine दिया गया है तो वन अपॉन नाइन को आप ऐसे लिख सकते हैं, तो एक्स का वैल्यू कितना हो जाएगा माइनस टू। तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन है वो है द वैल्यू ऑफ ट्वेल्व का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर अपॉन सॉरी अपॉन बोल रहा हूँ का whole one by two, okay power one by two. The value of twelve का स्क्वायर प्लस फाइव का स्क्वायर एंड होल का स्क्वायर रूट। तो ट्वेल्व का स्क्वायर कितना हो जाएगा वन फोर्टी फोर, फाइव का स्क्वायर हो जाएगा ट्वेंटी फाइव, तो हम इस वैल्यू को रिप्लेस कर देंगे one forty four plus twenty five का पावर वन बाई टू, ये हो जाएगा वन सिक्सटी नाइन का पावर वन बाई टू, ये हो जाएगा आपका थर्टीन। तो आंसर हो जाएगा आपका option number B.
नेक्स्ट क्वेश्चन है वो है the value of zero point zero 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 six four का पावर फाइव बाई सिक्स। तो zero point zero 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 six four को आप जीरो पॉइंट टू का पावर सिक्स लिख सकते हैं। ओके, एंड उसके बाद आप इसे सॉल्व कर लीजिए जो आपको दे रखा है। ओके, फाइव का पावर सिक्स, तो आप क्या करेंगे जीरो पॉइंट टू का पावर सिक्स एंड का पावर फाइव बाई सिक्स, तो ये कट जाएगा एंड ये हो जाएगा आपका zero point zero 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 three two. तो आप इसे लिख सकते हैं thirty two upon one upon thirty two upon एक पर पाँच जीरो, क्योंकि दशमलव के पास पाँच अंक है एंड जब आप सारे अंक को हटाएंगे दशमलव तो आपको पाँच जीरो नीचे देना होगा। ओके, तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए आपका आंसर हो जाएगा। फोर्टीन्थ नंबर क्वेश्चन है वो है the value of twenty five upon nine का power five by two and इसका होल का पावर थ्री बाई फाइव। तो ट्वेंटी फाइव अपॉन नाइन को हम ऐसे भी लिख सकते हैं फाइव अपॉन थ्री का स्क्वायर। ओके, एंड यहाँ से आप सॉल्व कर लीजिए, इसे मैं सॉल्व कर दे रहा हूँ। कोई डाउट हो तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, मैं आपको बता दूंगा फिर से। थ्री बाई फाइव, मैं ट्वेंटी फाइव बाई नाइन को ऐसे लिख देता हूँ, फाइव बाई थ्री का स्क्वायर एंड उसके बाद क्या है फाइव बाई टू एंड इसका भी स्क्वायर है थ्री बाई फाइव। तो इस टू से ये टू कट जाएगा एंड इस फाइव से ये फाइव कट जाएगा। ओके, आप सिंपली ऐसे इसे देख ले, ये हो जाएगा two into five by two into three by five, इस फाइव से ये कट जाएगा, इस टू से ये कट जाएगा, बचेगा थ्री आपका। ओके, एंड बच गया फाइव बाई थ्री का पावर क्यू एंड इसे आप करेंगे तो one twenty five upon twenty seven answer हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर बी आपका आंसर हो जाएगा। फिफ्टींथ नंबर क्वेश्चन है वो है the value of minus one upon twenty five का power minus two by three. And मैंने आपको बोला था जब भी कोई पावर माइनस में हो तो पावर को पॉजिटिव मिलाने के लिए वन अपॉन जो वैल्यू आपको दे रखा है वो कर देना एंड वो आपका आंसर हो जाएगा। तो इसी तरह है one upon minus one twenty five and ये है minus two by three and इस वैल्यू को आपको आ, इस एक्सप्रेशन को सॉल्व करना है। तो पॉजिटिव मिलाने के लिए क्या करेंगे, one upon minus one upon one twenty five का power two by three and इस तरह से ये वैल्यू आपका ऊपर चला जाएगा। ओके, वन ट्वेंटी फाइव आपका क्या होगा, ऊपर चला जाएगा नेगेटिव में।
माइनस वन ट्वेंटी फाइव का power two by three and minus one twenty five को आप माइनस फाइव का क्यूब लिख सकते हैं। ओके, तो माइनस फाइव का cube and two by three, तो इससे ये कट जाएगा एंड माइनस फाइव का जब आप स्क्वायर करिएगा तो ये आपका आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा। सिक्सटीन्थ नंबर क्वेश्चन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है, इसे ध्यान से देखिएगा। ये दिया गया है एक्सप्रेशन आपको एटीन का power one by three and five seventy six का power one by three upon sixty four का power two by three and twenty seven का power two by three. Okay, तो एट्टी वन का पावर वन बाई थ्री को पहले मैं बता दे रहा हूँ क्या होगा। ओके, ये हो जाएगा थ्री का power four into one by three, आप इसे three into four by three लिख लीजिए। ओके, फाइव सेवेंटी सिक्स का power one by three and जब फाइव सेवेंटी सिक्स का आप प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे तो आपको पता चलेगा ये टू का पावर सिक्स इंटू थ्री का पावर टू आ रहा है। Okay, and one by three and इसे आप आगे सॉल्व करके कर सकते हैं टू का पावर टू इंटू थ्री का power two by three. Okay, उसी तरह सिक्सटी फोर का पावर टू बाई थ्री करना है आपको, तो टू का पावर सिक्स एंड इसका पावर टू बाई थ्री हो जाएगा। ओके, इसे सॉल्व करेंगे तो ये टू का पावर टू आ जाएगा एंड सॉरी टू का पावर फोर आ जाएगा, ये ये आ जाएगा आपका टू का पावर फोर एंड उसके बाद है आपका ट्वेंटी सेवन टू का पावर थ्री, ये आएगा थ्री का स्क्वायर एंड टू का पावर थ्री कट करने के बाद ये हो जाएगा थ्री का स्क्वायर। ओके, एंड अब इस जगह पे आपको ये सारी वैल्यू डाल देनी है। ओके, एट्टी वन का पावर वन बाई थ्री को आप लिख सकते हैं three into four by three. Okay, and five seventy six का पावर वन बाई थ्री के बदले टू का स्क्वायर इंटू थ्री का power two by three and उसके बाद सिक्सटी फोर का पावर टू बाई थ्री को लिख सकते हैं टू का पावर फोर एंड थ्री का स्क्वायर हो जाएगा। ओके, तो यहाँ पे देखिए थ्री का पावर फोर बाई थ्री है एंड यहाँ पे थ्री का पावर टू बाई थ्री, तो जब आप इसे सॉल्व करेंगे तो four by three plus two by three, ये आपका होगा थ्री का power four plus two by three, ये आपका हो जाएगा थ्री का power six by three and जब सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा आपका थ्री का पावर स्क्वायर। ओके, तो इस दोनों से आप थ्री का पावर स्क्वायर आ गया एंड ये टू का पावर टू, एंड उसी तरह टू का पावर फोर एंड नीचे थ्री का स्क्वायर, इससे ये कट जाएगा, बचा आपका टू का पावर टू एंड टू का पावर फोर एंड ये हो जाएगा फोर आपका एंड यहाँ हो जाएगा सिक्सटीन एंड कट कर दीजिए आप इससे फोर से फोर टाइम्स में एंड आंसर हो जाएगा आपका वन बाई फोर। तो इसे आप एक बार और समझ लीजिएगा, कोई डाउट हो तो नीचे कमेंट कर दीजिएगा। ओके, एंड आंसर हो जाएगा आपका option number A. Seventeenth number question है the value of two to the power ten plus n into four to the power three n minus five upon two to the power four n plus one into two to the power three n minus one. और ये बहुत ही टिपिकल क्वेश्चन है, इसे ध्यान से समझिएगा। आप फोर का power three n minus five है तो फोर को हम क्या लिख सकते हैं, टू का पावर टू लिख सकते हैं। ओके, तो टू का पावर टू एंड इसका पावर क्या है three n minus five and दोनों Exponents को हम मल्टीप्लाई कर देंगे। टू का पावर टू से ये होगा six n minus ten. Okay, and यहाँ पे आपको बस वैल्यू अब पुट कर देना है एंड आपका आंसर आ जाएगा। फोर का power three n minus five को हम क्या लिख सकते हैं, टू का power two six n minus ten, two का power six n minus ten. Okay, and two का power four n plus one into two का power three n minus one. जब भी हमारा बेस सेम होता है तो हम क्या करते हैं, उसके पावर या एक्सपोनेंट को ऐड कर देते हैं। तो ये हो जाएगा ten plus n plus six n minus ten and इसी तरह नीचे हो जाएगा टू का power four n plus one plus three n minus one. यहाँ पे प्लस टेन से माइनस टेन कट जाएगा, यहाँ पे प्लस वन से माइनस वन कट जाएगा। ओके, बचा क्या ऊपर टू का पावर सेवन एन एंड नीचे भी क्या बचा टू का पावर सेवन एन एंड ये कट जाएगा, बचेगा आपका एक। आंसर हो जाएगा आपका option number B. Eighteenth and इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है, if nine root x equal to root under twelve plus root under one forty seven then the value of x is. तो नाइन रूट एक्स है एंड ये दिया गया है root under twelve plus root under one forty seven. Okay, and x का वैल्यू पूछा है तो nine root x root twelve को आप क्या लिख सकते हैं, two into two into three लिख सकते हैं एंड यहाँ पे देखिए पेयर करने के बाद ये टू रूट थ्री हो जाएगा। ओके, तो two root three plus and one forty seven root under one forty seven, one forty seven. Okay, इसे आप लिख सकते हैं seven into seven into three. यहाँ पे फिर पेयर बन गया तो सेवन को आप बाहर लीजिएगा, बाहर ले लीजिए एंड ये तो सेवन रूट थ्री, देखिए नाइन रूट एक्स एंड ये हो गया आपका नाइन रूट थ्री, तो एक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा थ्री, तो आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। तो I hope कि आपको सारे सॉल्यूशन समझ में आए होंगे। अगर कहीं कोई डाउट रह जाता है तो आप नीचे कमेंट कर दीजिएगा, और अगर लाइव क्लासेस चाहिए आपको तो TeachMint का एक लिंक दिया होगा और एक व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक दिया होगा, आप जो मन है वो ज्वाइन कर लीजिए, आपको free of cost live classes मिल जाएंगी। वहाँ पे आप जो डाउट्स हो सारे क्लियर करवा सकते हैं एंड सारी चीज़ों की पढ़ाई फ्री ऑफ कॉस्ट है। और वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you.